नमस्कार दोस्तों, मैं हूं उमेश यादव। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Shauk Paudhon Ka। आज हम आपको सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करने वाले खूबसूरत से पौधे kalanchoe या kalanchoe के विषय में जो है बात करेंगे। ये एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट है। इसमें सर्दियों में जो है बहुत ही अच्छे जो है फूल आते हैं। इसको बहुत ही आसानी से आप जो है इसकी पत्तियों से, मतलब कि इसकी लीफ से आप इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं। इसके स्टेम से, इसके डाल से भी आप इसको बड़ी आसानी से जो है प्रोपोगेट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये जितनी भी है सब मैंने कटिंग्स लगाई थी अभी कुछ दिन पहले, और ये देखिए कितने अच्छे से चल रही हैं। और इसके लिए जो सॉइल मीडिया तैयार करनी है उसमें ध्यान रखना है कि सॉइल मीडिया का मिक्सचर ऐसा हो कि इससे इसमें के गमलों में पानी जो है रुकने ना पाए। और इसके गमलों का ड्रेनेज होल भी अच्छे से चेक करके रखना है कि इससे इसमें एक्स्ट्रा पानी रुकने ना पाए। और इस सकुलेंट फैमिली से ये पौधा आता है तो इसकी पत्तियों में, इसके स्टेम में बहुत ही भरपूर मात्रा में पानी पहले से उपलब्ध होता है। हमेशा कोशिश ये करिए कि इसकी मिट्टी जब ऊपर से एकदम ड्राई हो जाए तभी पानी दें, क्योंकि इस पौधे के लिए अधिक पानी बहुत बड़ा खतरा है। और इसकी दो तरह की वैरायटियाँ आती हैं, जैसे ये सारे जो है देसी kalanchoe हैं और एक छोटे से पॉट में एक पौधा लगा हुआ है, ये हाइब्रिड kalanchoe है। तो इसमें देसी में जो है सिंगल पेटल के जो है फूल आते हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें कलियां आ गई हैं। और जो हाइब्रिड वाला होता है इसमें जो है डबल पेटल के जो है फूल आते हैं। और इसके फूल नवंबर से शुरू होते हैं और फरवरी मार्च तक जो है बहुत बड़े पैमाने पर फ्लावरिंग करते हैं और काफ़ी समय तक इसके फूल जो है गमले पर पौधों में टिके रहते हैं। और इसमें ध्यान रखने वाली सबसे बड़ी बात यह है कि जब आपका पौधा फ्लावरिंग के करीब आ जाए, ये लगने लगे कि अब इसमें फ्लावरिंग शुरू होने वाली है, तो आप इसको जो है पौधे को काऊ डंक या मतलब गोबर की खाद जिसको कहते हैं या बर्मी कंपोस्ट, थोड़ा सा इसकी गुड़ाई करके जो है दे करके उसमें आराम से पानी डाल दें। और पानी भी ध्यान रखना है, जैसे हमने बताया पानी इसके लिए बहुत बड़ा खतरा है, तो पानी इसको उतना ही उपलब्ध कराना है जितनी इसको ज़रूरत है, क्योंकि ये पौधा हमेशा अगर मरता है तो पानी के ही कारण जो है मरता है। और इस पौधे के लिए इतना ये खूबसूरत पौधा है कि आप इसके, इसको अपने गार्डन में ऐड करिए।
और लंबे समय तक फूलों का आनंद उठाइए। और ये बहुत ही आसानी से जो है, हमने बताया बहुत ही आसानी से एक पत्ती से भी आप जो है इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं और इसके डाल से भी आप आसानी से प्रोपोगेट कर सकते हैं। कुछ करना नहीं है, आपको एक डाल ऐसे तोड़नी है और उसको इस तरह से यहाँ पे गाड़ देनी है, आसानी से आपका पौधा लग जाएगा। और हमेशा इसको कम से कम आठ से दस इंच के पॉट में जो है लगाइए और इसको जहाँ पे भी रखिए कि कम से कम इसको चार पाँच घंटे की धूप जो है मिले। जितनी अच्छी इसको धूप मिलेगी उतनी अच्छी इसमें फ्लावरिंग होकर के आएगी। अगर इन सब बातों का आप जो है ध्यान रखेंगे तो आपका kalanchoe ka paudha सालों साल चलता रहेगा। और जब सीजन आए तो आराम से इसकी जो है आप कटिंग बना लीजिए। एक मदर प्लांट से आपके पास में इतनी कटिंग बन जाएंगी कि आप जो है आपके पास गमलों की कमी पड़ जाएगी। तो इन सब बातों का अगर आप ख्याल रखेंगे तो आपका kalanchoe ka paudha जो है बहुत अच्छे से चलेगा। और इसमें देखें अभी ये कलियां हैं, इसमें इतने अच्छे फूल आएंगे कि जब फूल आएंगे तो भी मैं इसकी एक वीडियो बनाऊंगा, आप देखते ही रह जाएंगे। तो इन सब बातों का ख्याल रखिए, care रखिए, आपका kalanchoe काफ़ी अच्छे से चलेगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल पर सब्सक्राइब करिए और वीडियो में बने रहिए। आगे अच्छे अच्छे कंटेंट पर मैं वीडियो बनाता रहूँगा। धन्यवाद।